Welcome back to my new video. आपका हमारे चैनल पे स्वागत है। आज हम आप लोगों के लिए लेकर आ चुके हैं एक और नई वीडियो। आज की वीडियो में हम आप लोगों को फेसबुक मोनेटाइजेशन के नई अपडेट के बारे में बताने वाले हैं। इसके लिए हमें आ जाना है अपने फेसबुक पेज या प्रोफाइल पे। तो यहाँ पे हमें सी डैशबोर्ड पे क्लिक कर लेना है। तो फ्रेंड्स, जैसे ही हम यहाँ पे सी डैशबोर्ड पे क्लिक करते हैं तो यहाँ पे हमें मोनेटाइजेशन ऑप्शन पे क्लिक कर लेना है। यहाँ पे आप लोगों को थोड़ा सा डाउन में your tools का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। यहाँ पे आप लोगों को फेसबुक की तरफ से मिले हुए सभी टूल्स देखने को मिल जाएंगे। Stars, ads on reels, bonuses, subscriptions and down में आप लोग देख सकते हैं इन स्ट्रीम एड्स का जो टूल है वो अभी हमारा सेटअप नहीं हुआ है। तो यहाँ पे हम जैसे ओपन करते हैं तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हो कि यहाँ पे हमें एक न्यू अपडेट मिल चुका है। यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं ब्लू लाइन में हमें I am interested का ऑप्शन मिला हुआ है। इसी के बारे में आज हम आप लोगों से बात करने वाले हैं। तो फ्रेंड्स, I am interested का ये ऑप्शन क्या है और आपको इसे कैसे सबमिट करना है, ये अपडेट को आपको सबमिट करना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है क्योंकि फेसबुक ने एक न, और नया टूल आप लोगों को दे दिया है जो कि है कंटेंट मोनेटाइजेशन। तो अभी ads on reel, stars and live ads या और इन स्ट्रीम एड्स, इन सब के लिए आपको एक टूल दिया जाएगा जो कि है कंटेंट मोनेटाइजेशन। अगर आप लोग I am interested वाले इस ऑप्शन को सबमिट कर देते हैं तो हो सकता है जब आप लोगों को कंटेंट मोनेटाइजेशन का टूल मिले तो हो सकता है आप लोगों का लॉन्ग वीडियो भी मोनेटाइज हो जाए। तो फ्रेंड्स, कुछ भी हो सकता है। फिलहाल यहाँ से आप लोगों को कैसे सबमिट करना है इसके बारे में आप लोगों को थोड़ा सा जान लेना है। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे आप लोग देख सकते हो फर्स्ट जो क्राइटेरिया है वो हमारा यहाँ पे ग्रीन टिक है। सेकंड क्राइटेरिया भी हमारा यहाँ पे ग्रीन टिक है। और इसके बाद जो थर्ड क्राइटेरिया है जो कि आपका फॉलोअर्स का क्राइटेरिया होता है, जहाँ पे आपको पांच हजार सब्सक्राइबर पूरे करने होते हैं, वो भी हमारा यहाँ पे टिक है। और इसके बाद एक दूसरा क्राइटेरिया है जो कि यहाँ पे साठ हजार हवर्स का जो मिनट व्यूज होते हैं वो आपको सिक्सटी डेज में यहाँ पे पूरे करने होते हैं और ये क्राइटेरिया भी आपका पूरा होना चाहिए। और इसके बाद जो फिफ्थ क्राइटेरिया है, थर्टी डेज में आप लोगों को फाइव एलिजिबल वीडियोस अपने चैनल पे अपलोड करनी होगी, वो भी लॉन्ग वीडियो। तो इस तरह से हमारे सभी क्राइटेरिया कंप्लीट है, सिर्फ एक क्राइटेरिया हमारा रह जाता है। इसके लिए हमें यहाँ पे I am interested का ऑप्शन मिल गया है, तो यहाँ पे हमें इसे सबमिट कर देना है। और क्योंकि हो सकता है हमें आने वाले नए टूल के माध्यम से हमारी लॉन्ग वीडियो पे एड्स चढ़ना स्टार्ट हो जाए और आप लोगों का जो लॉन्ग वीडियो है मोनेटाइज हो जाए। यहाँ पे हम जैसे क्लिक करते हैं तो यहाँ पे आप लोगों को कुछ एक सजेशन लिखना पड़ेगा। यहाँ पे यहाँ पे आप लोगों को बताना पड़ेगा फेसबुक को कि आप क्यों इंटरेस्टेड हो इसके लिए। कुछ लाइन्स हमने यहाँ पे सेव करके रखी है तो ये हम यहाँ से कॉपी कर लेते हैं और इसके बाद उसे हम यहाँ पे पेस्ट कर देते हैं। तो यहाँ पे कुछ लाइंस ना भी लिखें तो भी आप लोग सबमिट इंटरेस्टेड पे क्लिक करते हैं तो भी आपका ये सबमिट हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पे आप लोग देख सकते हो ये आपका, अगर आप कुछ नहीं भी लिखते हो तो यहाँ पे आपको ऑप्शनल बताया गया है कि अगर आप कुछ भी नहीं लिखते हो तो कोई दिक्कत की बात नहीं है, लेकिन अगर आप लिखना चाहते हैं तो यहाँ पे हमने जो लाइन्स लिखी हुई है तो इस तरह से हमने यहाँ पे पेस्ट कर दिया है, आप लोग देख सकते हो। और इसके बाद हमें यहाँ पे सबमिट इंटरेस्ट पे क्लिक कर लेना है। इस तरह से आप लोग भी इन स्ट्रीम एड्स के लिए अप्लाई कर सकते हो और I am interested को बहुत ही इजीली आप लोग भी सबमिट कर सकते हो। अगर आप लोगों को भी इस तरह का न्यू ऑप्शन मिला हुआ है फेसबुक के इन स्ट्रीम एड्स में, चाहे एड्स ऑन रील में, कहीं पे भी आप लोगों को अगर इस तरह का ऑप्शन मिला हुआ है तो आप लोग उसे जल्दी से सबमिट करिए। आज की वीडियो से अगर आप लोगों को कुछ सीखने को मिला है और अगर आप लोगों को वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, हो सके तो वीडियो को शेयर भी कर देना ताकि दूसरे लोग भी इसके बारे में जान पाए। तो फ्रेंड्स हम आप लोगों के लिए इसी तरह के इन्फॉर्मेटिव वीडियोस लेकर आते रहेंगे। तो फ्रेंड्स मिलते हैं एक और नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट कंटेंट के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।